नमस्कार इंडिया निउस देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ तमना अरुडा आज बात पोटेशियम को लेकी करेंगे चिहां पोटेशियम की कमी अगर आपके शरीर में हो जाती है तो किस तरीके से आपको महसूस होता है मानू शरीर में भुकम सा आ गया इस तरीके से पोटेशियम की कमी हमारे शरीर को खलती है और पोटेशियम की कमी अगर हमारे शरीर में हो जाती है तो हमें कमभीर बमारियों का सामना करना पड़ सकता है दिल की बमारी का जो है दिल का खत्रा जो है इस potassium की कमी से हमारे शुरेड में बढ़ जाता है दिल का दौरा जो है इस potassium की कमी से हमें आ सकता है तो हमें लगातार ही साबधान रहना चाहिए अपनी diet जो है प्रॉपर उसे प्रॉपर तरीके से जो है अपनी diet लेनी चाहिए अपना lifestyle जो है पूरे तरीके से ठीक रखना चाह यह हनुमान की बल की तरह हमारे शरीर में जो हैं पोटेशियम हनुमान की बल की तरह काम करता है जो इस तरीके से पोटेशियम की कमी अगर हमारे शरीर में हो जाए तो हमें गंभीर बिमारियों से जूचना पड़ सकता है मैं आपको बता दूँ कि Potassium Mineral की मात्रा में शरीर में कम ही होती है मगर ये संतुलित रूप में जरूरी है Medical Research से जुड़ी संस्था Mayo Clinic के मताबक ये Mineral हमारे brain से सूचना या आदेश लेकर शरीर के बागी हिस्सों तक पहुँचने वाली नसों शरीर और दिल की मासपेशियों के लिए बेहत जरूरी है ये शरीर में Electric Signals भेजने का काम करती है किचन में बहुत से चीज़े ऐसी होती है जिसे कि आप अपना Potassium बढ़ा सकते हैं अपना Potassium Level ठीक कर सकते हैं Potassium Level जादा भी नहीं होना चाहिए क्योंकि हर चीज़ के नुकसान और फाइदे दोंहीं होते हैं अगर जादा मातरा में आप Potassium में ले रहे हैं तो उसका भी आपकी शरीर को नुकसान होगा लेकिन Potassium अगर आपके शरीर में कम हो जाता है तो उसका भी आपके शरीर को नुकसान चेलना पड़ेगा कि शरीन में जो पोटेशियम लेवल है वो बरकरार रहेगा इसी तरीके की हेल्थ टिप्स लेके एक बार फिर से हाज़र होंगे अब चुड़े रही एंडिया यूस के साथ नमस्कार